नमस्का साथियों, मैं आप कमेंटर है एच की गुदारा और आज की न्यूजपेपर में जो CT वड़े साथियें और TGT वड़े जो साथियें उनके लिए ख़बर है तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं CT के बारे में तो CT में अमारे बापाल सिंग खत्री ने बताया है कि चार गुणा यानि कि जो सक्रीनिंग टेस्ट होगा जिनका CT क्वालिफाई हुआ है वो कितने केंडिगी डेट है तीन लाक पॉइंट 26 यूँआ है जिनका CT पास हुआ है यानि कि इससे ज़्यादा है और चार गुणा इ इसके अंदर कि जो 3.26 लाक यूआउ ने ये CT पास किया है और इनी में से 4 गुणा है वो पोस्टों के लिए बुलाएंगे और जो सक्रीनिंग टेस्ट है वो जून के बाद कभी भी लिया जा सकता है तो साथियों जो भी CT की त्यारी कर रहे हैं वो कमर कसलो और अच्छे से अपनी त्यारी जारी रखो को जल्दी आपको CT का स्क्रीनिंग का टेस्ट है देखने को मिलने वाड़ा है और इसके अलावा बोपाल संग खत्री ने बताए कि तीन और फार्मूले भी हम लगा रहे हैं क्योंकि फार्मूला क्या है स्क्रीनिंग टेस्ट का ही है कि च्यार ग यानि कि जो 171 पोस्ट उनमें 33,000 युआ है वह साथी टेस्ट देने के लिए पोचे थे इन में से 2650 युआ है जिनोंने क्या किया है उबजेक्शन क्या यानि के चैलेंज किया है 2650 साथी है उन्होंने जो आंसर की थी उसके अंदर चैलेंज किया है कोंशनों गल्त मनाय वो चैपोन के मादियम से या खुद हसी कारियले पंचकुला जाकर उन्होंने जो हमारे मुबाल सिंग खत्री है या अन्य साथी है उनसे बादचीत भी की है सबी सवालों को आयों के चीफ एक्जामिनर के पास भेज दिया गया है या तो हमें जो रिवाइज है आनसर की मिलेगी या जैसे ही डीवी होता है तो डीवी के बाद जो हमें रिजल्ट मिलेगा उसके अंदर बदलाव है वो देखने को मिलेगा वो एक दो नंबर का भी हो सकता है और तीन नंबर का भी हो सकता है वो सब हमारे chief examiner पे depend करता है तो सातियों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि process चल रहा है जिसी में सबसे पहले तो claim वाला होगा claim के बाद उनकी list आएगी जो five marks claim करने है उसके बाद DV की लिस्ट आएगी और DV से पहले हो सकता है कि हमारी रिवाइज आंसर की भी आपको देखने को मिले इतने तक जो चीफ एक्जामिनर है वो अपना रिपलाई जो हमारा कारेल ले एचसी का उसको भेज देगा तो साथ यह छोटी सी खबर दी आपके लिए और इसी तरह हम से जुड़े रहे